हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम टू मैं चैनल, आज हम ये डिजाइनर कुर्ती बनाएंगे, इसके बेले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, तो देखे मैंने यहाँ पे 3 मीटर प्रिंटेड फाब्रिक लिया है, और प्ले प्लू मैं ले रहे हूं 7-inch, आरम होल भी मैं ले रहे हूं 7-inch, इस तरह से यहाँ पे स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है, अभी यहाँ पे हमें चेस्ट का 4th पर्ट प्लस 2-inch margin लेना है, तो मैं ले रहे हूं 12-inch और यहाँ पे हमें कमर का फूर्थ पार्ट प्लस टू इंच मार्जिन लेना है तो मैं ले रही हूँ 10 इंच इन दोनों पॉइंट्स को जोड देंगे यहाँ पर वन इंच उपर मार्क करना है और हलका सा राउंड शेप दे देना है इस तरह से अभी हम आर्मोल ड्रॉ करेंगे तो इस लाइन का हाफ लेना है और यहाँ से हम आर्मोल का शेप देंगे यह हमारा बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से हम एक और आर्मोल ड्रॉ करेंगे यह हमारा फ्रेंट का आर्मोल है तो देखें मार्किंग हो गई है अभी हम इसकी कटिंग करेंगे तो सबसे पहले हम बैक आर्मोल से कटिंग करेंगे तो देखे हमने यहाँ पे कटिंग कर ली है अभी हम इसमें से बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और फ्रेंट पार्ट को वापस टू फोल्ड करेंगे और अब हम फ्रेंट आर्मोल की कटिंग करेंगे इस तरह से अभी हम स्लीव की कटिंग करेंगे तो मैंने फाबरिक को फोर फोल्ड कर लिया है और ये फोर फोल्ड मैंने लिया है 9.5 इंच का जितना आपका आर्मोल है उसमें 2 से धाइन जदा लेना है और स्लीव की लेंथ में ले रही हूँ 12 इंच यहाँ पर ओपन साइड से 3 इंच पर मार्क करना है और यहाँ से हम स्लीव का शेप देंगे और स्लीव बॉटम मैं ले रही हूँ 7 इंच इन दोनों पॉइंट्स को जोड देंगे और अभी हम स्लीव की कटिंग करेंगे देखे स्लीव की कटिंग करने के बाद में इसे ओपन कर लेना है और यहाँ पर हाफ इंच अंदर से मार्क करके फ्रेंट स्लीव कट कर लेना है अभी हम bottom part cut करेंगे तो मैंने fabric को four fold किया है और ये four fold मैंने लिया है 18 इंच का bottom part की length मैंने लिया है 32 इंच अभी जो हमने top part cut किया है इसे हम यहाँ पर रखेंगे और इसे हम एक और बार fold करेंगे इस थरह से और यहाँ पर हम कमर का निशान लगा लेंगे और half inch हम extra लेंगे margin अभी हम देखेंगे कि यह हमारा कितना है तो यह हमारा आ रहा है 5.5 इंच तो दूसरी तरफ भी हम 5.5 इंच पर mark करेंगे और अभी हम इन दोनों points को जोड़ देंगे अब हम इसकी यहाँ से cutting कर लेंगे तो देखें हमने आपे cutting कर ली है अभी इस पार्ट को उठा के हम इस तरफ रखेंगे देखें इस तरह से रखना है हमें तो इस तरह से हमारे पास 6 कलियां आ जाएंगी यह देखें यह हम center की 2 कलियां है और यह side की 4 कलियां है अभी हम इन कलियों को जोडेंगे तो सबसे पहले हम एक कली को side में रखेंगे देखें यह center वाली कली है और इसकी side की कली हम इसे यहाँ पे attach करेंगे तो तिर्ची side पे हमें सीधी side ही attach करनी है इसे है इसके उपर उल्टा रखेंगे और यहाँ पे सिलाई लगा के इसे attach करेंगे इसी तरह से दूसरी वाली side में भी हम दूसरी कली attach करेंगे इस तरह से हमें 3 front के लिए और 3 back के लिए कलियां attach करनी है तो देखें हमने यहाँ पे 3 कलियां attach कर लिए और इसी तरह से back के लिए भी 3 कलियां attach कर लिए है है इसकी length है 14 इंच और इसकी चोड़ाई है 9 इंच इसे center से fold करना है अब यहाँ पर हम 1.5 इंच पर mark करेंगे 1.5 इंच पर mark करेंगे पूरा नीचे तक हम 1.5 इंच पर mark करते जाएंगे देखें mark करने के बाद में हम scale लेंगे और इस तरह से तिर्ची line ड्रॉ करेंगे देखें इस तरह से हमें तिर्ची lines ड्रॉ कर लेनी हैं यहाँ पर देखें उसके बाद में हम इसे open करेंगे और इस तरह से वापस एक बार fold करेंगे और इसे हम अच्छे से दबाएंगे जिससे कि यह हमारे lines की निशान दूसरी तरब भी आ जाएं देखें हमारे lines की निशान दूसरी तरब भी आ गए हैं हम इने dark कर लेंगे देखें इस तरह से हमें निशान बना लेना है अब भी हम इसे center से fold करके neck का निशान लगाएंगे तो neck की चोड़ाई में ले रही हूं 3 inch और neck deep में ले रही हूं 4 inch यहां पर भी 3 inch लेके हमें round shape दे देना है इस तरह से अब यहां से 2 inch down mark करके V shape देना है अब हम इसकी cutting करेंगे देखें इस तरह से हमें neck की cutting कर लेनी है अभी हमने यह gotta lace ली है तो जो हमने lines बनाई है तो हमें इन lines पे गोटा lace को attach कर लेना है इस तरह से हम पूरी lines में गोटा lace लगा लेंगे तो देखें हमने यहां पे इस तरह से lace को attach कर लिया है अभी हमें front का part लेना है यह उल्टी side है front part की तो इसके उपर हमें इस patch को भी उल्टा रख देना है यहां पर हम इसे pin से secure कर लेंगे यहां पे center से center को मिलाना है अच्छे से देखें उसके बाद में हम neck के shape में इस तरह से सिलाई लगा देंगे देखें हमने सिलाई लगा दी है अभी हम extra कपड़े को cut कर देंगे extra कपड़े को cut करने के बाद में यहां पर हम चोटे चोटे cut लगा लेंगे और उसके बाद में हम इसे सीधी side में turn करेंगे इस तरह से देखें turn करने के बाद में हम यहां पर top stitch लगा लेंगे यहां पर हम इसे pin से secure कर लेंगे उसके बाद में यहां से इसे हम half inch तक fold करते हुए patch को attach कर लेंगे इस तरह से देखें हमने यहां पर इस तरह से patch को attach कर लिया है अभी देखे ये back का part है तो back neck की cutting करेंगे तो neck width मैं ले रही हूँ 3 inch और neck deep मैं ले रही हूँ 4 inch यहाँ पर round shape दे देंगे और इसकी cutting कर लेंगे तो देखे हमने cutting कर ली है इसे open कर लेना है और इसके neck के finishing के लिए हमने इसी shape की strip लेनी है इसे हम इसके उपर उल्टा रखके neck के shape में सिलाई लगा देंगे देखे हमने सिलाई लगा दी है अभी हम यहाँ पर छोटे छोटे कट लगा लेंगे और strip को wrong side में double fold करते हुए सिलाई लगा देंगे इस तरह से back neck बना लेना है देखे back neck बना लिया है अभी हम front का part इसके उपर उल्टा रखके shoulder पे सिलाई लगा देंगे अभी देखे sleeve के लिए हमने ये दो strip ली है और इसकी length ली है 2 inch तो अभी हमें scale से इन strips पे भी तिरची lines बना लेनी है इस तरह से डेड़ डेड़ इंच की gap से हम lines बना लेंगे इस तरह से दूसरी वाली strip पे भी हम lines बनाएंगे तो देखे lines बनाने के बाद में हमें गोटा लेस लेनी है और इसे भी हमें यहाँ पे जहां हमने निशान लगाया है वहाँ पे attach कर लेना है देखे हमने दोनों strip में गोटा लेस लगा ली है अभी हम sleeve लेंगे तो यह sleeve की सिधी side है तो sleeve को हम इसके उपर रखेंगे strip के उपर और यहाँ पे सिलाई लगा देंगे देखे हमने सिलाई लगा दी है अभी हम strip को सिधी side में turn करेंगे उसके बाद में यहाँ पे top stitch लगानी है और यहाँ पर इस strip को हम अंदर की तरफ फोल्ड करते वे सिलाई लगा देंगे इसी तरह से हमने दोनों sleeve में lace attach कर ली है अभी हम shoulder पे sleeve को attach करेंगे तो इसके लिए sleeve को shoulder के उपर उलटा रखके सिलाई लगा देंगे इसी तरह से दोनों sleeve attach कर लेंगे देखे हमने sleeve को attach कर लिया है अभी हम top part को bottom part से attach करेंगे तो इसके लिए टॉप पार्ट को बॉटम पार्ट के ऊपर हम उल्टा रखेंगे और सिलाई लगा के इसे अटेज करेंगे इसी तरह से बैक पार्ट भी अटेज करेंगे देखें हमने टॉप और बॉटम को अटेज कर लिया है अभी हम इसे उल्टा करेंगे और स्लीव से लेके बोटम तक फिटिंग कर लेंगे और बोटम में डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देंगे अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी करें थैंक यू